स्वास्तिवी भाग में सबसे जादा संख्या में नर्स देखने को मिलती है कोई भी छोटा होस्पिटल ले लो या बड़ा सरकारी हो या प्राइवेट सभी में इस्टाब के अंदर सबसे जादा संख्या में नर्से ही मिलती है और स्वास्तिवीभाग मे नर्स एक महत पूर्ण भूमी का निभाती है और इसलिए इस पद के लिए ज़दतर हॉस्पिटल्स में वेगंसीज खाल ही रहती है और दोस्तों नर्स सिर्फ दो साल में डिप्लोमा कोर्स करके बन सकते हैं जिसका नाम है A.N.M. Diploma Course इस course को करने के बाद बनी नर्स को A.N.M. Nurse कहा जाता है इनका काम भी hospitals में या जहां पर इनकी duty लगा जाती है वहाँ पर रोग्यों की देखबाल करना, उन्हें समय पर दवाई दिना डोक्टर्स की सहायता करना, वहाँ पर यूज होने वाले उपकरन जिनसे टेश्ट वगेरा किया जाता है उनकी देखबाल करना और रोग्यों के records को मैनेज करने की जिम्मेदारी A.N.M. Nurse की होती है और ऐसा नहीं है, A.N.M. course करने के बाद candidates को सिर्फ hospitals में ही काम करना पड़ेगा और भी बहुत सी opportunities हैं और भी बहुत सी नोकरिया है जिन्हें A.N.M. course करने के बाद किया जा सकता है और यहाँ तक की सरकारी A.N.M. भी candidate बन सकते है इन सब के बारे में अभी थोड़ी ही देर में हम विस्तार से बात करेंगे उससे पहले जान लेते हैं कि आखिर A.N.M. course क्या होता है कौन-कौन इसे कर सकता है, इसका syllabus क्या होता है, आदिस सभी कुछ दोस्तो A.N.M. का पुरा नाम एक्जलरी नर्स मिडवाइफरी, साहेता नर्स परसुती होता है यह दो साल का डिपलोमा कोर्स है और इस कोर्स को लड़किया ही नहीं बलकि लड़के भी कर सकते हैं, बहुत से candidates को यह doubt होता है लेकिन नहीं, दोस्तो लड़के भी इस कोर्स को कर सकते हैं और hospitals में नोकरी कर सकते हैं, लेकिन बहुत कम कोलिज है जो लड़कों को यह कोर्स करवाते हैं तो wealth pass, science और non science यानि की arts वाले भी इस कोर्स को कर सकते हैं यह कोर्स अगर private college से करना है, तो candidate किसी भी private college में direct admission ले सकते हैं, उसके लिए कोई entrance exam नहीं देना होगा private college में इस कोर्स की fees 80,000 से 2,000,000 रुपे 35 साल के लगभग होती है और यह तो आपको बताई है कि अलग-अलग private college में अलग-अलग fees का structure होता है, तो fees थोड़ी बहुत अलग-अलग होती है लेकिन अगर candidate सरकारी college से एनम का कोर्स करना चाहता है, तो उसे एक entrance exam देना होगा जो सभी राज्यों में अलग-अलग होता है, इस exam में 12th level के Life Science, Physics, Mathematics, English, General Knowledge और Logical Reasoning विश्यों से 100 नमबर के परश्ण पूछ जाएंगे और आपको बता दे कि अलग-अलग राज्यों के हिसाब से यह syllabus भी थोड़ा बहुत अलग-अलग हो सकता है तो इस exam को पास करने के बाद नमरों के आधार पर merit list तयार की जाती है और फिर merit list के आधार पर candidate को सरकारी college दिये जाते हैं सरकारी college में इस course की फीस 50,000 से 65,000 रुपे परती साल के लगभग होती है और सरकारी college में scholarship भी candidate को दी जाती है इस A&M course का private हो या सरकारी college syllabus सभी का समान ही होता है इसके पहले साल में community health nurse, health promotion, child health nurse, primary health care nursing विशे पढ़ने होंगे जबकि दूसरे साल में midwifery, child health, community health and health center management आधी विशे पढ़ने होंगे इसके साथ ही college में candidate को practical भी समय समय पर देने होंगे तो दो साल का A&M course करने के बाद या तो candidate किसी private hospital में A&M nurse का काम कर सकती है जहां पर परदी महा 15,000 से 20,000 रुपे के लगभग उन्हें वेतन मिल जाता है यह सरकारी hospital में भी nurse के लिए भरदिया निकलती रहती है उसके लिए apply कर सकते हैं यह भरदिया अलग-अलग राज्यों में निकलती है इसके लिए candidate को exam देना होता है जिसे पार्स करने के बाद candidate सरकारी hospital में A&M nurse बन जाती है जहां पर candidate को 30,000 से 40,000 रुपे परती महा के लगभग वेतन मिल जाता है और यह वेतन भी अलग-अलग राज्यों के हिसाब से कम या जाता हो सकता है और अगर candidate hospital में काम नहीं करना चाहता या चाहती तो उनके लिए और भी बहुत सी opportunities है और भी नोकरिया है जो वे कर सकते हैं जैसे medical lab में नोकरी कर सकते हैं nursing college में teacher बन सकते हैं nursing tuition teacher, nursing assistant, home care nurse आधी काम कर सकते हैं और इन jobs में भी candidate अच्छा पैसा कमा सकते हैं तो दोस्तो एक तरह से देखा जाए तो अगर आप medical department में जाना चाहते हैं तो यह course अच्छा है क्योंकि यह सिर्फ 2 साल का course है जिसके बाद candidate किसी भी private hospital में नोकरी कर सकता है और परती महा 15,000 से 30,000 रूपे के लगभग कमा सकता है तो दोस्तो इससे संबंदित अगर आपका कोई सवाल है कोई जानकारी आपको चाहिए तो आप हमें नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं इस वीडियो को अपने दोस्तों में शियर जरूर कीजेगा जो की medical department में जाना चाहते हैं या जिनोंने 12th complete कर ली है और आगे कोई बढ लाइक कीजेगा और चैनल को सब्सक्राइब ही कर लीजेगा